आप देखरें और आज मेरे पास एक ना बोलने वाला वोइस असिस्टेंट अमिजोन एको इंपूर्ट जिसके अंदर आपको स्पीकर नहीं मिलता है फिर भी आपके लिए काफी यूसफुल सावित हो सकता है यह वाला एको डिवाइस विकोज इसके तुरू आपको मिल जाता आपको मेरा उपीनियन इस प्राइज में आपको अमेजोन एको इंपूट मिलता है तो आपके लिए को वैल्यू फॉर मने डिवाइस साबित होगा या फिर नहीं तो अभी के लिए फटाफाट से इस वीडियो को शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले आप से रिक्वे अब करते हैं इसको अन्बॉक्स और उन्बॉक्स करने से पहले थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं बॉक्स के ऊपर भी बिकॉस काफी सारे डिटेल्स यहाँ पर भी दिये हुए हैं तो कुछ इस तरह के बॉक्स मिलता है आपको अमेजोन एको इंपूट बॉक्स पर सामने दिया हुआ है bring Alexa to your own speaker, कुछ commands हैं साथ में यहाँ पर दिया हुआ है far field voice control for your speaker, box के एक साइड में कुछ key features दिये हुए है जैसे कि यह echo device support करता है Alexa Bluetooth Wi-Fi audio line out, separate speaker required मतलब कि इसके लिए आपको एक अलक्सिस speaker की जरूद पड़ेगी, साथ में box contents यहाँ पर साइड में दिये हुए है box के दूसरे तरफ आपको दिये हुए है Amazon Echo के service provider और content providers के detail और box से नीचे दिये हुआ है Amazon device support का address जिसके जरीए आपको कोई problem होती है तो आप contact कर सकते हैं box के पीचे और भी कभी सारे details दिये हुए है जैसे कि यह वाला जो echo device है इसके जरीए आपके पास जो already speaker है आप उनको smart speaker में convert कर सकते हैं इसके जरीए आपको Alexa की सारी services तो मिली जाती है साथ में आप voice control के जरीए भी कई सारे चोटे मोटे टास्क भी कर सकते हैं साथ में यहां पर MRP दिया हुआ है 2,999 रुपए और speaker भी आपको Amazon.in से 2,999 का ही मिलता है लेकिन अभी के लिए एक offer चल रहा है जिसमें के कुछ selected Bluetooth speakers दिये हुए है उनके साथ में अगर आप Echo Input को खरीते हैं तो आपको एफेक्टिवली 1500 रुपए का पढ़ जाता है 1500 रुपए का instant discount मिल जाता है सो मैंने भी यहां पर एक speaker खरीदा JBL Go 2 जिसकी वज़े से मुझे यह 1500 रुपए का मिल गया बेस्ट वाइ लिंक आपको वीडियो के नीचे description में मिल जाएंगे जहां से आप भी चाहें तो इनको चेक कर सकते हैं अभी के लिए offer चल रहा है या फिर नहीं या फिर directly buy भी कर सकते हैं और जल्दी JBL Go 2 की unboxing review का वीडियो भी आने ही वाला है तो चैनल को subscribe और bell icon प्रेस करके रखेगा अब फड़ा फट से करते हैं box को open देखते हैं box के अंदर से क्या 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 मिलता है तो seal को कुछ इस तरीके से आपको सारा समान मिल जाता है रखा हुआ मैट ब्लेक कलर का यहां पर packaging है और overall packaging ठीक ठाक सी है ज्यादे अच्छी नहीं है और सबसे पहले यहां पर मिल जाता है आपको एक adapter जो है Amazon की branding के साथ में और यहां पर जो इसका output है वो है 5V 1A मतलब कि 5W का charger चार्जर नहीं power adapter है बिकॉस कंटुनियस यूज में रहेगा Amazon Echo Input के अंदर आपको कोई बैटरी नहीं मिलती है और नेक्स आपको मिल जाता है एक 3.5 mm वाला AUX केबल जिसके जरी आप external speaker को connect कर पाएंगे बाकि इसके लावा आपको मिल जाती है यहां पर एक Micro USB charging cable power cable बोलेंगे because यहां पर continuous use में रहने वाली है नेक्स आपको मिल जाती है यूजर गाइड जिसमें के step by step English में instructions दी हो है कैसे आप Amazon Echo Input को set कर सकते है नेक्स आपको मिल जाता है एक safety information guide तो आप चाहें तो इसको भी पढ़ सकते है नेक्स आपको एक paper मिलता है जिसके पर कुछ चीजां बताए गई है जिनको आप Amazon Echo Input के साथ ट्राइ कर सकते हैं तो फाइनली यह रहा Amazon Echo Input तो यहां पर काफी slim and trim है यह वाला डिवाइस भीकुछ इसके अंदर speaker नहीं है आपको speaker अलग से connect करना है और यहां पर quality काफी अच्छी लग रही है matte black color में है पूरा का पूरा और उपर की तरफ आप देख पा रहे होंगे यहां पर दो बटन्स दिये हुए है और यहां पर एक LED notification light और टोटल चार माइक दिये हुए है जिनके जरी आपके voice command को यह device follow करेगा तो overall design में कुछ खास है नहीं काफी simple सा है और इसके पीछे जाएं का audio output port साथ में एक micro usb charging port तो फटाफर से इसको कनेक करी लेते हैं सेट अप कर देखा देता हूं मैं आपको क्या क्या कर सकता है यह echo input device तो अभी के लिए मैं इस पॉर्टेबल रूटल स्पीकर से कनेक कर रहा हूं जो है sony xp01 इसका भी review video चैनल पर अविलेवल है अगर आप तो कितने advance हो जाएंगे तो वह सब भी अभी चेक कर लेंगे तो केबल काफी लंबा इसका जो पावर कोड़ है तो इसको बड़ी आसानी से आप किसी भी पावर पोर्ट में जाकर कनेक कर सकते हैं इस बटन को दबा कर रखेंगे 6 सेकंड के लिए तो आपका echo device on हो जाएगा तो एको इंपुट को सेट अप करने के लिए आपको अपने मुबाइल फोन में इंस्ट्रोल करना है Amazon Alexa एप फड़ा फट से लॉग इन करना है अपने Amazon एकाउंट से यहां पर सेट करना है आपको echo device echo input काफी सब्सक्राइब करना है इसके बाद अलाओ कर देना एक्स लोकेश लिए आपको सेलेक्ट कर दिना है और नेक्स टेप पर आपको वाइफाई नेटवर्क सेलेक्ट करना है सेम अपने मुबाइल फोन पर और सेम ही आपको Amazon echo input device के लिए और हाँ अगर आप चाहें तो आपके जो Bluetooth speaker हैं उनको भी कनेक्ट कर सकते हैं और आप चाहें तो Bluetooth speaker है अपने echo input device के साथ मैं voice command के जरिए call करना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं अभी के लिए setup complete हो गया है अब देखते हैं यह क्या क्या कर सकता है Alexa What's the time now? The time is 11.27 PM Alexa What is the temperature now? Right now it's 11 degrees Tonight expect a low of 8 degrees Alexa Alexa Play Apna Time Aayega Apna Time Aayega By Ranveer Singh & Dub Sharma On Amazon Music Alexa Play Hardy Sandu Songs Shuffling Songs by Hardy Sandhu on Amazon Music Alexa Stop Alexa Alexa Any news from Aaj तक? From Aaj तक I am a Svarupanand के दर्म संसत का पड़ा अलान 21st वरवरी को सादू संत करेंगा यह थैकुछ उसी दिन Brahm Mandar का श्राम्या K Lor вз collectors ang贏 Paul Stop the news Hey Alexa Place a order for fourth USB cable Based on your order history I found Woat Rocket V3 extra-tough unbreakable braided Micro USB cable 1.5 m black It's 299 rupees on Amazon Would you like to buy it? yes your amazon pay balance is low would you like to pay cash on delivery yes okay order placed your total is 299 rupees including tax using cash on delivery please pay 299 rupees to the courier and will be delivered by the 8th of February for future orders you can top up your amazon pay balance on amazon.in if you change your mind just ask me to cancel the order तो अभी के लिए यहाँ पर चेक कर लेते हैं order placed हो गया है या फिर नहीं तो आपका जो default address set होगा तो order automatically placed हो जाता है और order यहाँ पर placed हो चुका है अब मैं फटाफट से इसको cancel करता हूँ Alexa cancel my last order on amazon for board usb cable your last amazon order was placed today it has one item in it board cable would you like to cancel it yes ओकी order cancelled तो अभी मैं फटाफट से रिफ्रेस करता हूँ my orders को तो यहाँ पर order cancel हो गया है जैसे कि आप देख पा रहे होंगे अब जो ओडर है cancelled orders में शो कर रहा है Alexa इस्पेल सड़नली suddenly is spelled S U D D E N L Y Alexa क्या आप हिंदी में बात कर सकते हैं अंग्रेजी के बाद अब मैं थोड़ी थोड़ी हिंदी भी सीख रही हूँ मैं कई और भाशाओं में fluent हूँ और लगातार सीख रही हूँ आप चाहे तो Alexa आप में जाकर किसी और भाशा को सेलेक्ट कर सकते हैं तो फैनली में बात करूँ अपने opinion की इस echo input के बारे में तो design काफी compact सा है, slim सा है, काफी बढ़िया दिखता है लेकिन यहाँ पर जो LED है वो काफी छोटी है तो आपको दूर से दिखाई नहीं देती है केवल एक छोटा सा sound आपको सुनाई दिता है जवाब बोलते हैं Alexa जिसके बाद आप command दे सकते हैं और यह Alexa के जो mic है वो भी काफी अच्छे से काम करते हैं मेरा जो 10x12 का room है इसमें काफी अच्छे से काम कर रहे हैं मैं कितने भी धीरे से अगर Alexa बोलता हूँ तो यह response करता है जितने भी सारे features इस Alexa के अंदर दिये गए हैं वो काफी अच्छे से काम करते हैं और काफी intelligent भी है काफी सारी चीजों पर अच्छे से response कर देता है अगर आपके पास भी कोई पुराने speakers रखे हुए हैं जैसे कि मेरे पास रखे हुए हैं तो यह काफी अच्छे से काम कर रहा है और आप उन speakers को convert करना चाहते हैं smart speakers में तो यह काफी अच्छा solution हो सकता है और अच्छी बात में जो आपको बताना चाहूंगा इस echo input device के जरी आप अपने घर के basic वाले speakers को smart speakers में convert कर ही सकते हैं साथ के साथ अगर आपकी car में भी basic stereo है जिसमें के bluetooth नहीं है तो आप उस basic वाले car stereo को भी smart stereo में convert कर सकते हैं और हाँ यहाँ पर थोड़ी सी boundations है इस echo input को इस्तमाल करने के लिए वो यह है कि यहाँ पर हमेशा wifi और power से connect करके रखना पड़ेगा इसके अंदर आपको कोई internal battery नहीं मिलती है तो घर में तो power की कोई दिक्कत होने नहीं वाली हमेशा आप connect करके रख सकते हैं और car में भी आपको car charger मिल जाता है जिसके जरीए आप इसको इसको इस्तमाल कर पाएंगे अब बात करते हैं price की तो price तो मुझे काफी ज़्यादा लगता है echo input आपको मिलता है 2999 मतलब के 3000 रुपई का और 3000 रुपई में आपको echo.third generation वाला भी मिल जाता है कोई sale, discount वगरा चल रहे हैं तो जिसके अंदर speaker भी है और ये काफी अच्छी LED light भी दी हुई है तो 3000 रुपई में तो आप इसको बिल्कुल मत खरी दिएगा और ये बात Amazon भी जानता है कि 3000 रुपई में ये काफी ज़्यादा महंगा है तो उन्होंने काफी सारे clubbed offer निकाले हुए है इस echo input device के साथ में इसी clubbed offer के अंदर मैंने इसको purchase किया Amazon.in से JBL Go 2 के साथ में इसका price है 2400 रुपई regular price है और इसका price है 3000 रुपई लेकिन जब ये दोनों चीज़ें आप साथ में खरीदेंगे तो यहाँ पर आपको echo input के उपर मिल जाता है 1500 रुपई का discount तो 1500 रुपई के price में आपको ये echo input device मिल जाता है अभी के लिए अगर आपको खरीदना है तो clubbed offer में ही खरीदिएगा जिन-जिन speakers के साथ आपको ये offer मिल रहा है तो सभी के best way link के वीडियो के नीचे description में available है जहां से directly जाकर आप product को cart में add कर सकते हैं इसका link भी आपको वीडियो के नीचे description में मिल जाएगा जहां से directly इसको cart में add कर लेंगे और cart में add करने के बाद जैसे ही आप payment page पर जाएगे तो automatically ही आपको 1500 रुपए का discount मिल जाएगा और 1500 रुपए की price में ये एक value for money product है जरूर से आप खरी सकते हैं आपको वीडियो पसंद आयोगा पसंद आये तो लाइक कर दीगा शेयर भी कर दीगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बैल आइकन भी प्रेस कर दीजिगा ताकि अगली बार कोई भी लेटेस वीडियो आएगा तो आपके पास notification पहुंच जाएगा जैसे कि इस इसका वीडियो आने वाला है अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाए